Hello students, welcome here again on JANKARI HITT, myself Hit Abhilashi Sharma. आज हम बात करेंगे Bills of Exchange का पार्ट फोर्थ। पहले तीन पार्ट्स बन चुके हैं इस टॉपिक से रिलेटेड। आज है जो फोर्थ पार्ट में हम डिस्कशन करेंगे about dishonour of a bill in different conditions like bill retained by the drawer till maturity, bill discounted from the bank, endorsement of bill, bill sent to bank for collection. साथ में हम बात करेंगे अबाउट नोटिंग चार्जेस। इन सारी कंडीशंस में accounting treatment with practical problems भी होगा, मतलब हम numerical problems को भी डिस्कस करेंगे इन डिफरेंट कंडीशंस में। तो आज की वीडियो में आगे बढ़ते हैं। एक स्पेशल अलर्ट जो मैं हमेशा कहता हूँ, वीडियो को कंप्लीट देखें तभी सारा कंटेंट देख पाएंगे। फुल स्क्रीन करके देखें, ईयर फोन और हेडफोन को यूज़ करें, तभी कंटेंट क्लियरली आपको समझ लगेगा। इसके अलावा इस कंटेंट का मैंने बोला जी फोर्थ पार्ट है, eight thirty four, thirty five, thirty six, इस नंबर से इसी चैनल पर डिफरेंट तीन वीडियोस हैं जिसमें इसी टॉपिक से रिलेटेड तीन पार्ट हैं, आप उनको भी देखें। हर एक पार्ट हिंदी और पंजाबी दोनों वर्जन्स में है, ये ध्यान रखना। आगे accounting treatment for bills of exchange. Bills of exchange का जो बेसिक accounting treatment है, जैसे जो पहली वीडियो में उसमें डिटेल में समझा है, इंट्रोडक्टरी जब प्रोसेस की बात करते हैं कि Bills of Exchange में दो पार्टीज मेनली होती हैं, वैसे तीन होती हैं, drawer, drawee and payee. मान लो Bills of Exchange की हम दो पार्टीज की बात करें, drawer ए है, drawee बी। इसमें जो बेसिक एंट्रीज हैं वो सेम रहती हैं, चाहे आगे डिफरेंट टाइप की कंडीशंस हो। When goods sold on credit, अगर गुड्स सेल की जाएंगी, मान लो ए ने बी को गुड्स सेल की, तो ए दोनों अगर पार्टीज की बुक्स की बात करें, ए के लिए सेल है तो बी के लिए परचेज, तो दोनों की बुक्स में एंट्रीज क्या होगी। जैसे हम देख रहे हैं कि ए की बुक में एंट्री है B's account debit to sale, क्योंकि क्रेडिट सेल है, being good sold to B. Similarly B की बुक्स में क्या होगी, purchases account debit to A's account. उसके बाद Bills of Exchange का प्रोसीजर है कि जो drawer है बिल लिखता है, drawee उसको एक्सेप्ट कर देता है, तब एंट्री क्या होती है, bill receivable account debit to B, और जिसने acceptance the A's account debit to bills payable being acceptance given, और drawer की जो नरेशन है वो बन जाएगी बीइंग एक्सेप्टेंस रिसीव्ड। समझ लगा? ये बेसिक एंट्रीज हैं। अगर सेल होती है तो ठीक है, नहीं तो एक्सेप्टेंस से जहां से भी शुरू होगा ये एंट्रीज डाल के आगे डिफरेंट टाइप की कंडीशंस होगी, उसके अकॉर्डिंगली जो प्रॉब्लम्स हैं वो ए, हम accounting treatment में आगे बढ़ती चली जाती है। जो मैंने तीन वीडियोस की बात की है डियर स्टूडेंट, JANKARI HITT channel पर 34, 35, that is 35 and 36, तीनों वीडियोस जो हिंदी और पंजाबी वर्जन्स में हैं, उसमें जो टॉपिक डिस्कस किए जा चुके हैं, Bills of Exchange क्या है, features, format of bills of exchange, parties of bills of exchange, साथ में बात की गई है Promissory Note की, उसमें कौन कौन सी पार्टीज हैं, फॉर्मेट क्या होता है उसका और difference from bills of exchange क्या होता है Promissory Note का।
due date किसे कहते हैं या जिसको maturitydate कहते हैं, डेज ऑफ ग्रेस क्या होता है। इसके अलावा जो हमने accounting treatment से रिलेटेड न्यूमेरिकल प्रॉब्लम डिस्कशन की है वो चार केसेस में कर चुके हैं। Bills retained by the drawer till maturity, अगर बिल को due date तक drawer ने अपने पास रखा हो तो drawer को पेमेंट मिल जाती है। Bill discounted from the bank, अगर drawer को पैसे की पहले जरूरत थी उसने बैंक से पैसे बिल को डिस्काउंट करवा लिया तो फाइनल पेमेंट बैंक को मिल जाती है। Endorsement ऑफ ए बिल, अगर बिल ऑफ एक्सचेंज को drawer ने किसी थर्ड पार्टी को इंडोर्स कर दिया, that is endorsement of bill, तो फाइनल पेमेंट जो endorsee है, जिसको इंडोर्स किया है बिल, उसको मिल जाती है। Bill sent to bank for collection, अगर बिलों को drawer ने कलेक्शन के लिए बैंक के पास भेजा हुआ है तो बैंक अपने आप drawer के बिहाफ पर बिल कलेक्ट करके उसकी पेमेंट उसके अकाउंट में जमा कर देता है। ये सारे प्रोसेस से रिलेटेड accounting treatment हम कर चुके हैं इससे पहले की तीन वीडियोस में। ये तो तो कंडीशन है जब पेमेंट हो रही है, अगर पेमेंट ना हो वही टॉपिक है जिसके बारे में हम बात करेंगे, that is dishonour of a bill. Bill का सम्मान तो तभी होगा ना भी अगर उसकी पेमेंट हो जाए, भुगतान हो जाए। तो dishonour ऑफ अ बिल मतलब उसका ऑनर नहीं किया गया। क्या मतलब बना? It is said to be dishonored when the drawer drawee fails to make the payment on the date of maturity. अगर drawee maturitydate को पेमेंट करने में फेल हो जाता है तो बिल को डिसऑनर्ड माना जाता है, मतलब उसका सम्मान नहीं किया गया। The bill may get dishonored when the drawee doesn't have sufficient funds to pay the bill or he becomes insolvent. या तो उसके पास पैसे नहीं है इसलिए drawee ने पेमेंट नहीं की, या वो इंसॉल्वेंट हो गया अभी, उसकी लाइबिलिटी ज़्यादा हो चुकी है, लीगल रूप से उसने अप-, अपने आप को इंसॉल्वेंट डिक्लेयर करवा लिया। थर्ड सिचुएशन क्या हो सकती है कि उसकी इच्छा ही नहीं है पैसे देने की, भाई मन में बेईमानी आ गई, उसने पैसे नहीं देने। In this situation entries regarding bills have been reversed. जो बिल लिखने की एंट्री होती है ना, जब बिल ड्रा किया जाता है, जब डिसऑनर हो जाए तो वो वाली एंट्री जो ड्रा करने वाली, एक्सेप्टेंस मिलने वाली, वो रिवर्स कर दी जाती है। ये ध्यान रखना डिसऑनर के केस में। So drawee again become debtor, तो जब रिवर्स होगी तो drawee दोबारा drawer का डेटर बन जाएगा और drawer drawee का दोबारा क्या बन जाएगा, क्रेडिटर बन जाएगा एक दूसरे की बुक्स में। समझ लगी बात? आगे बात करते हैं journal entries in case of dishonour of bill. मान लो वही दो पार्टीज हैं, let A the drawer and B is the drawee. अब चारों केसेस में जिनकी मैंने बात की, हम उन चारों केसेस में जो हम पहले कर चुके हैं जब पेमेंट हुई थी, अगर डिसऑनर हो जाए तब एंट्रीज क्या होंगी, जिसमें से फर्स्ट केस क्या है, the drawer retains the bill till due date received from drawee. Bill drawer के पास ही था जब due date हुई, अब पेमेंट नहीं हुई क्योंकि बिल डिसऑनर हो गया, तो बिल की जो एक्सेप्टेंस की एंट्री थी वो रिवर्स हो जाएगी। आपको याद होगा drawer की बुक्स में एंट्री हो जाती है bill receivable account debit to drawee, यहाँ बी है तो बी, ये होती है जब एक्सेप्टेंस मिलती है। लेकिन अब क्योंकि डिसऑनर हो गया है बिल, तो ए की बुक्स में वही एंट्री रिवर्स हो जाएगी, B is account debit to bills receivable, B दोबारा ए का डेटर बन गया। That is what I have already told you. इसी तरह से बी जो ड्राई है उसकी बुक में भी जो एक्सेप्टेंस गिवन की एंट्री थी क्या थी, A's account debit to bills payable, अगर ए drawer है, अब वो एंट्री रिवर्स हो जाएगी, bills payable account debit to A. समझ लगा, ए दोबारा बी का क्या बन जाएगा, क्रेडिटर बन जाएगा, उसको पैसे देने वाला बन जाएँगे भाई, क्योंकि पैसे की पेमेंट हुई नहीं। ये डिसऑनर की एंट्री मैं बता रहा हूं आपको, बाकी एंट्रीज तो वही है, अगर सेल की, परचेज की या बिल ड्रा करने की, एक्सेप्टेंस देने की, वो एंट्री सेम है। अगर पेमेंट होती तो अब तो हम पेमेंट की एंट्री करते, लेकिन पेमेंट नहीं हो रही तो डिसऑनर की ये वाली एंट्री होगी जो मैंने आपको बताई। अब सेकंड केस की बात करते हैं, if bill discounted from the bank, अगर drawer ने बिल को बैंक से डिस्काउंट करवाया हुआ है तो उसकी एंट्री क्या होती है जब डिस्काउंट करवाता है drawer, bank account debit discount account debit to drawee, to bill receivable sorry. लेकिन अब बिल को क्योंकि बैंक से डिस्काउंट करवाया और ऊपर से डिसऑनर हो गया, तो उस पोजीशन में क्या कंडीशन बन जाएगी drawer की, बी दोबारा उसका जो ड्राई है वो दोबारा डेटर बन जाएगा और बैंक उसका क्रेडिटर बन जाएगा, क्योंकि उसने बैंक से पैसे ले लिए थे जब डिस्काउंट करवाया था। अब तो दोबारा बैंक को पेमेंट करने के लिए लायबल हो जाएगा drawer, तो उस हालत में एंट्री क्या होगी, B is account debit to bank account. उधर ड्राई की बुक्स में कोई इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला, उसने वही रिवर्स एंट्री कर देनी है, ए उसका क्रेडिटर बन गया, drawer है जो, एंट्री वही जो मैंने ऊपर बताई थी, bills payable account debit to A's account. जब भी डिसऑनर की एंट्री होती है ध्यान रखो ड्राई की बुक में ऐसी रहती है, डिफरेंट केसेस में जो हम कर रहे हैं ध्यान रखना, ये सेम एंट्री हर केस में, क्योंकि उसने पेमेंट करने से मना किया तो बिल पेएबल डेबिट होके जो उसका drawer है उसको एज ए क्रेडिटर बना देगा, दोबारा उसको पेमेंट करने वाली है। थर्ड केस की बात कर, बात करते हैं आप। तो स्टूडेंट थर्ड केस जो है, if bill is endorse let it to be C, अगर बिल को इंडोर्स किया हुआ हो, अगर ऐसी सिचुएशन हो क्वेश्चन में, तो पेमेंट होनी थी तो जिसको इंडोर्स किया endorsee उसको मिलनी थी, लेकिन अब क्या हो गया, क्योंकि पेमेंट मिलनी नहीं, डिसऑनर हो गया। उस पोजीशन में जो डिसऑनर की एंट्री है वो ध्यान रखना, वो क्या होगी, दोबारा बी बिजनेस का क्या बन जाएगा, डेटर, क्योंकि उसने पेमेंट नहीं की, और सी जिसको endorsement की थी बिल की वो दोबारा बिजनेस का क्रेडिटर बन जाएगा।
एंट्री बन जाएगी B's account debit to C's account. C कौन है? endorsee, जिसको बिल इंडोर्स किया गया था, क्योंकि अब बिल की पेमेंट उसको नहीं मिलने वाली, उसके प्रति लाइबल कौन है पेमेंट करने के लिए? drawer. और drawer किससे पैसे लेगा? drawee से लेगा। drawee बिजनेस का डेटर बन गया और वो जो सी है जिसको इंडोर्स किया था वो बिजनेस का दोबारा क्रेडिटर बन गया। अब बात करते हैं drawee की बुक्स में वही एंट्री है, bills payable account debit to AG, entry वही रहने वाली। स्टूडेंट्स एक बात मैं मान के चल रहा हूँ कि आप लोगों को एंट्री के अकॉर्डिंगली नरेशन लिखनी आती है। जैसे यहाँ है being endorsed bill dishonoured on due date, जो बिल एंडोर्स किया गया था वो जैसी कंडीशन है वैसे ही बीइंग लगा के हम रीजन दे देते हैं क्यों एंट्री डाली गई है अबाउट नरेशन। इसी तरह से drawee की बुक में being endorsed bill dishonoured on due date same ही कंडीशंस है। अब आगे बात करते हैं if bill sent to bank for collection. अगर मान लो बिल को कलेक्शन के लिए drawer ने, क्योंकि उसके बाद बहुत से बिल आते हैं, उन सबके खुद इकट्ठा करने की जगह वो पैसे इकट्ठे करने की जिम्मेवारी बैंक को देता है, बैंक उसके बदले में कई बार पैसे लेता है, कुछ चार्जेस ले लेता है कलेक्शन करने के, फ्री में सर्विस नहीं देता। अगर बिल को बैंक को सेंड किया हो कलेक्शन के लिए तब क्या पोजीशन होगी, और उसके बाद क्या हुआ जब बिल को सेंड किया जाता है तो एंट्री होती है bill send to send for collection account debit to bill receivable, ऐसे होती है। अगर बिल की कलेक्शन नहीं हो रही, क्यों नहीं हो पा रही? क्योंकि बिल डिसऑनर हो गया, तो एंट्री क्या होगी? बी दोबारा बिजनेस का डेटर बन गया, बी कौन है? Drawee, and to bill sent for collection account, चाहे चाहे तो बिल्स फॉर कलेक्शन अकाउंट लिखो या हम लिख सकते हैं to bills sent for collection account, एक ही बात है। In the books of drawee, drawee की बुक्स में सेम एंट्री है, बिल्स पेएबल अकाउंट डेबिट, वहाँ सेम एंट्री रहने वाली है, ध्यान रखना। कई बार जब बिल डिसऑनर होता है डियर स्टूडेंट, इन चारों कंडीशंस में ध्यान रखना, एक एक्सपेंसेस होता है that is noting charges, dishonour कराने के लिए वो खर्च पे करना पड़ता है, उसके बारे में आगे की स्लाइड में बात कर रहा हूँ क्या होता है डिटेल में। तो उस हालत में ध्यान रखना नोटिंग चार्जेस का जो फाइनल लाइबिलिटी है वो drawee पर पड़ती है। तो इस केस में अगर नोटिंग चार्जेस पे किए गए हैं तो एंट्री क्या बनेगी drawer की बुक में? B's account debit to bills sent for collection account to bank account noting charges paid by the bank. हम ये मान के चल रहे हैं कि बैंक ने नोटिंग चार्जेस पे किए हैं, जिस जो भी होल्डर होता है वो पे कर देता है, पर फाइनल लाइबिलिटी drawee की बनती है, ध्यान रखना। और drawee की बुक में तो वही एंट्री है bill payable account debit to A, पर नोटिंग चार्जेस क्योंकि लाइबिलिटी इसकी है तो बिल नोटिंग चार्जेस अकाउंट भी क्या हो जाएगा डेबिट। एंट्री क्या बन जाएगी bills payable account debit noting charges account debit to A's account. अब आने वाले टाइम में जो नया बिल लिखा जाएगा, जो पैसे उसने ए को देने हैं वो इन दोनों का जोड़ होगा, bill payable plus noting charges. समझ लगी बात?
तो स्टूडेंट्स नोटिंग चार्जेस क्या है इसको समझते हैं हम। ये थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। Whenever any bill receivable get dishonored by drawee, to make it legal process, the holder of bill should get dishonored by notarypublic, a legal solicitor or practitioner. For this he charges some money as fee, which is known as noting charges. It is firstly paid by the drawer himself, but finally liabilities of drawee. जब भी कोई बिल रिसीवेबल डिसऑनर हो जाता है, ड्राई उसकी पेमेंट नहीं करता, तो उसको लीगल रूप देने के लिए बिल को डिसऑनर करवाया जाता है। एक गवर्नमेंट द्वारा अपॉइंटेड पर्सन्स होते हैं जिनको स्पेशल अथॉरिटी होती है बिल को डिसऑनर करने की, जिसको notarypublic कहते हैं। एक सोलिसिटर कोई एडवोकेट हो सकता है जो प्रैक्टिस वगैरह कर रहा है, इसके लिए वो कुछ पैसे चार्ज करता है, उस फीस को हम नोटिंग चार्जेस कहते हैं। इसको drawer या बिल का होल्डर पे कर देता है जिसके पास बिल होता है, बट फाइनल लाइबिलिटी इसकी ड्राई की होती है, ये ध्यान रखना, जिसने एक्चुअली पेमेंट करनी है, क्योंकि उसके कारण बिल डिसऑनर हो। In the books of drawer हम ये बात कर रहे हैं, मान लो बिल डिसऑनर हो गया, एंट्री क्या बन जाएगी, और मान लो drawer ने पेमेंट कर दी, बी से पैसे लेने वाले बन गए, बी कौन है, drawee, B's account debit to bill receivable to cash account, cash क्या है, नोटिंग चार्जेस है, being bill dishonoured and noting charges paid. But noting charges basically liability किसकी है, ड्राई की, उसने पेमेंट तो नहीं की, तो एंट्री क्या बन जाएगी, bills payable account debit to A, ये तो नॉर्मल रिवर्स एंट्री है जिसे डालते हैं, बट साथ में क्या आ जाएगा, noting charges if it is paid. Bills payable account debit, noting charges account debit to A's account being bill dishonored and noting charges paid. It should be keep in mind noting charges can be paid by bank or endorsee also, but final liabilities of drawee, ये ध्यान रखना, नोटिंग चार्जेस को बैंक जहाँ से हमने डिस्काउंट करवाया है या कलेक्शन के लिए भेजा हुआ है वो पे कर सकते हैं, बट फाइनल लाइबिलिटी ड्राई की होती है। समझ लगा भी? आगे बात करते हैं, इसे आगे बढ़ते हैं। न्यूमेरिकल प्रॉब्लम जिसकी हम बार बार बात कर रहे हैं, हम बेसिक समझ चुके हैं। आओ एक क्वेश्चन करते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट, सब कुछ आएगा एक ही क्वेश्चन में, ध्यान से समझना। On first April 2018 Pinky sold goods to Shreya. Pinky ने सेल की है गुड्स की 20,000 की श्रेया को, and drew upon her a bill of exchange for 3 months. 3 महीने का बिल लिख दिया, अभी 3 महीने के बाद उसकी due date. Shreya accepted the bill and return it to Pinky. Shreya ने बिल को एक्सेप्ट किया और वापस कर दिया पिंकी को, तब बिल लीगल बन गया। On the date of maturity, जब maturitydate आई 1 अप्रैल के बाद 3 महीने, 1 जुलाई 3 दिन ग्रेस के, तो maturitydate क्या बन गई, 4 जुलाई। The bill was dishonoured by Shreya. Shreya ने पेमेंट नहीं की, भी बिल डिसऑनर हो गई। Entries in all cases listed in the books of Pinky and Shreya will be, Shreya और पिंकी की बुक्स में तब क्या क्या एंट्रीज होंगी, सारे केसेस में हमने दिखानी है। सबसे पहला केस देखो जी, when bill is kept by Pinky till its maturity. Maturity date को बिल डिसऑनर हो गया, श्रेया ने पेमेंट नहीं की और बिल हम मान के चल रहे हैं पिंकी के पास ही था, अगर ऐसा है तो।
दोनों की बुक्स में in the books of Pinky drawer है, in the books of Shreya drawee है। फर्स्ट अप्रैल को सेल की गई Shreya account debit to sales twenty thousand की, तो श्रेया ने परचेज कर ली, purchase account debit to Pinky. Clear? Bill draw किया गया, एक्सेप्टेंस मिली तो एंट्री क्या होगी ड्रार की बुक में, bill receivable account debit to Shreya's account, और क्योंकि श्रेया ने एक्सेप्टेंस दी है Pinky's account debit to bills payable account. ध्यान रखना डियर स्टूडेंट, श्रेया की बुक्स में आएगा बीइंग एक्सेप्टेंस गिवन, पिंकी जो ड्रार है उसकी बुक्स में आ जाएगा बीइंग एक्सेप्टेंस रिसीव्ड। उसके बाद due date आई चार जुलाई, पेमेंट होती तो एंट्री होती क्या होनी थी, बैंक या cash account debit to bill receivable, पर पेमेंट तो हुई नहीं, बिल डिसऑनर हो गया, तो एंट्री क्या बन जाएगी, जो ये एंट्री रिवर्स हो जाएगी, श्रेया बिजनेस की द्वारा डेटर बन जाएगी, Shreya account debit to bill receivable twenty thousand twenty thousand. Shreya की बुक्स में बिल्स पेएबल वही डेबिट हो जाएगा, और ये जो श्रेया नहीं यहाँ पिंकी आएगा, पिंकी अकाउंट क्या हो जाएगा क्रेडिट, क्योंकि पिंकी द्वारा बिजनेस की क्या बन गई क्रेडिटर, ध्यान रखना ट्वेंटी थाउजेंड के साथ, that is bills payable account debit to Pinky's account. Clear? हाँ जी स्टूडेंट, आगे बात करते हैं सेकंड केस। मान लो सारा क्वेश्चन सेम है, सेल हुई, बिल ड्रा किया गया, एक्सेप्ट हो गया, due date आई, due date को dishonour हो गया, बट कंडीशन क्या थी उससे पहले ड्रार ने बिल को डिस्काउंट करवा लिया। When bill is discounted by Pinky with the bank rupees ninety thousand six hundred, उन्नीस हजार छह सौ में उसने due date से पहले ही डिस्काउंट करवा लिया। तब एंट्रीज क्या होंगी दोनों की बुक्स में, drawer and drawee. In the books of Pinky, Shreya account debit to sale, bill receivable to Shreya, आपको पता ही है सेल और बिल की एक्सेप्टेंस की सेम एंट्रीज हैं जो मैं पहले करवा चुका हूं श्रेया और पिंकी बुक्स में। अब क्योंकि फर्स्ट अप्रैल को मान लो उसने डिस्काउंट करवाया बैंक से, bank account debit, discount account debit to bill receivable, discount is a loss, उसको पैसे पहले चाहिए होंगे, उसने डिस्काउंट करवा लिया, इसी कारण था उसको फोर हंड्रेड रुपीज का लॉस हुआ। जब भी डिस्काउंट करवाया जाता है स्टूडेंट्स तो ड्राई की बुक्स में कोई एंट्री नहीं आती, तभी I have written here no entry in the books of Shreya. अब due date आई चार जुलाई, चार जुलाई को क्या हुआ, बिल डिसऑनर हो गया। अब श्रेया द्वारा बिजनेस की डेटर बन जाएगी पिंकी के लिए और बैंक इसका क्रेडिटर बन जाएगा, क्योंकि जो डिस्काउंट करवाया है फाइनल पेमेंट श्रेया ने बैंक को करनी थी, अब नहीं होगी, तो अब बैंक को कौन देगा पैसे, पिंकी। ड्रार की लाइबिलिटी बनती है फिर बैंक को पैसे देने की, बट वो कहां से लेगा, श्रेया से। एंट्री क्या बनेगी, Shreya account debit to bank account. Clear? क्योंकि बिल क्या हो गया, डिसऑनर। और पिंकी श्रेया की बुक्स में वही एंट्री होगी जो रिवर्स एंट्री होती है, जो फर्स्ट अप्रैल वाली थी वो रिवर्स हो जाएगी, क्योंकि पिंकी द्वारा बिजनेस की क्रेडिटर बन गई, bills payable account debit to Pinky's account twenty thousand twenty thousand. समझ लगा जी, बीइंग बिल डिसऑनर्ड, ये नरेशन बन जाएगी। तो स्टूडेंट्स आगे बात करते हैं थर्ड केस, क्वेश्चन सेम है, बिल डिसऑनर हो गया, बट कंडीशन क्या थी, उसने डिसऑनर से पहले ही when the bill is endorsed to Naveen by Pinky on April third, third April को बिल एंडोर्स कर दिया था, तब एंट्रीज क्या होंगी? पहली दो एंट्री तो सेम है, बिल सेल परचेज की एंट्री है दोनों बुक्स में और बिल की एक्सेप्टेंस की दोनों बुक्स में। Shreya to sale, bill receivable to Shreya. Shreya की बुक्स में purchase account debit to Pinky, Pinky account debit to bill payable, ये आपको पता है। अब क्या हुआ, थर्ड अप्रैल को बिल एंडोर्स किया, किसको किया, नवीन को। Naveen is the receiver, Naveen account debit to bill receivable account twenty thousand, twenty thousand. अगर बिल को डिस्काउंट करवाया जाता है, एंडोर्स किया जाता है, तो ड्राई को कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता, उसकी बुक में हमेशा क्या होएगा, नो एंट्री। अब due date आई, due date को क्या हो गया, बिल डिसऑनर हुआ, जैसे पहले हुआ था तब बैंक को पैसे देने बन गए थे drawer के लिए। अब क्योंकि बिल एंडोर्स किया, पेमेंट नहीं हुई, तो नवीन बिजनेस का द्वारा क्रेडिटर बन जाएगा और पैसे लेगा किससे, श्रेया से, क्योंकि श्रेया बिजनेस की द्वारा डेटर बन जाएगी क्योंकि उसने पेमेंट नहीं की। एंट्री क्या बन गई, Shreya's account debit to Naveen's account. Similarly Shreya की बुक्स में तो वही एंट्री मैं बार बार कह रहा हूँ, ड्राई की बुक में सेम होता है, bills payable account debit to Pinky's account, क्योंकि एंडोर्स किया था तो उसका श्रेया पर कोई इंपैक्ट नहीं है, वो नॉर्मल केस में जैसे डिसऑनर की एंट्री होती है वही होती है। आगे बात करते हैं इसके बाद नवीन, क्योंकि थर्ड पार्टी आ गई endorsement के केस में, उसकी बुक्स में क्या एंट्री होंगी। एक तो फोर्थ अप्रैल को उसको इंडोर्स होके बिल मिला था, थर्ड अप्रैल को, नोट फोर्थ, थर्ड अप्रैल को bill receivable account debit to Pinky, ये एंट्री हुई थी जब उसको बिल मिला था, पर क्योंकि उसको पेमेंट नहीं मिली तो बिल रिसीवेबल तो क्रेडिट हो गया। दूसरा क्या हो गया, पिंकी द्वारा बिजनेस की क्या बन गई, डेटर नवीन के लिए, Pinky account debit to bill receivable. समझ लगा। इसके बाद चौथा केस करते हैं, सारा क्वेश्चन सेम है, बिल डिसऑनर हुआ, पर उससे पहले ही drawer ने क्या कर दिया था, when the bill is sent to bank for collection on July first, एक जुलाई को उसने बैंक को कलेक्शन के लिए भेज दिया था। अब पहली एंट्री तो दो वही है, सेल और परचेज की, एक्सेप्टेंस रिसीव्ड और एक्सेप्टेंस गिवन की। अब फर्स्ट जुलाई को क्योंकि बिल बैंक को भेजा कलेक्शन के लिए, पिंकी की बुक्स में क्या एंट्री होगी, bill sent for collection account debit to bill receivable account, third entry. और ड्राई की बुक में कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, चाहे कोई भी केस हो, नो एंट्री, चाहे उसको कलेक्शन के लिए भेजे, चाहे डिस्काउंट करवाए या इंडोर्स करे, तो ड्राई की बुक में कोई एंट्री नहीं होती। अब बिल डिसऑनर हो गया, डिसऑनर हुआ डियर स्टूडेंट, तो श्रेया द्वारा बिजनेस की डेटर बन गई and bill sent for collection account जो हमने डेबिट किया था वो क्रेडिट करके उसको क्लोज कर देंगे। That is the entries in the books of Pinky. Shreya की बुक्स में वही एंट्री, बिल पेबल डेबिट हो जाएगा, पिंकी बिजनेस की क्रेडिटर। ये देखो, ये एंट्री सारे केसेस में सेम रहने वाली है ड्राई की बुक में। तो स्टूडेंट्स ये थे चार डिफरेंट केस।
I think the whole concept is quite clear. Noting charges होंगे तो नोटिंग चार्जेस का भी मैंने बताया, जो नोटिंग चार्जेस पे कर रहा है वो कैश या बैंक के रूप में पे कर देगा, बट फाइनल लाइबिलिटी ड्राई की होती है, वहाँ बिल पेएबल के साथ नोटिंग चार्जेस भी डेबिट हो जाते हैं। तो students I think the whole concept is quite clear. अगर आपका कोई क्वेरी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट लिखें, I will try to answer there. इस चैनल पर ऑलरेडी इकोनॉमिक्स से रिलेटेड बहुत सी वीडियोस हैं, कॉमर्स से रिलेटेड डिफरेंट सब्जेक्ट्स की वीडियोस हैं और motivational video is also here. इसके अलावा स्टूडेंट्स आपको एक बात बता दूं मैं, और बहुत सी नई वीडियोस आने वाली हैं, उनको, उनका इंतजार कीजिए, पुरानी वीडियो जो ऑलरेडी हैं उनको देखिए। Till then thank you very much.